हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल Anshu Indian youtuber में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा हेयर पैक शेयर करने वाली हूँ जिसे लगाने से अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है तो वो भी ख़त्म हो जाएंगे, और अगर हेयर फॉल की समस्या है तो वो भी कंट्रोल होगा, और अगर आपके बालों में चमक नहीं है तो चमक भी आएगा और आपके बालों की ग्रोथ भी अच्छी होगी। बस आपको इसे हफ्ते में एक बार या दो बार लगाना है। अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो आप एक हफ्ते में एक बार लगाएंगे तो भी चलेगा। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे हेयर पैक बनाने के लिए मैंने क्या-क्या लिया है। फर्स्ट इंग्रेडिएंट मैंने लिया है दही, और ये घर की दही है। अगर आपके पास घर पे दही नहीं है तो आप मार्केट की दही भी ले सकते हैं। और दही एकदम थिक होनी चाहिए। अगर दही थिक नहीं है, पतली है, तो आप उसे किसी छन्नी की मदद से छान लीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर उसमें पानी रहेगा तो जब आप लगाएंगे तो थोड़ी देर में ही वो निकलने लगता है। और अब इसमें ऐड करना है कंडीशनर। तो मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ स्पा। आप कोई भी कंडीशनर ऐड कर सकते हैं जो आप यूज करते हैं। मैं मोस्टली स्पा यूज करती हूँ, इसलिए मैंने एक चम्मच यहाँ पे स्पा ऐड किया है। आप अपने बालों के हिसाब से इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कोई भी कंडीशनर आप जो रेगुलर यूज करते होंगे वो ऐड कर लीजिए। और इसके बाद यहाँ पे मैंने ऐड किया है थर्ड ऑलिव ऑयल। फ्रेंड्स, अगर आपको ज़्यादा हेयर फॉल या हेयर डैमेज की प्रॉब्लम है तो आप प्याज का रस इसमें ऐड कर सकते हैं ऑलिव ऑयल की जगह पे, और नहीं तो आप कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हैं। इसमें मस्टर्ड ऑयल हो गया, आलमंड ऑयल हो गया, जो भी आप यूज करते हो, आ, इसके ऑलिव ऑयल की जगह पे आप उसे यूज कर सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, अच्छी बात यह है कि अगर हमारे हेयर में ऑयल लगा है तो हमको हेयर वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। विदाउट हेयर वॉश के भी आप ये हेयर पैक अप्लाई कर सकते हैं। ये पूरी तरह से अपना वर्क करेगा, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कि आपने हेयर वॉश नहीं किया है तो ये अपना वर्क नहीं करेगा। फ्रेंड, ये पूरी तरह से अपना वर्क करेगा और हमारे बाल हेल्दी एंड शाइनी होंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमारा हेयर पैक बन के रेडी है। अब हमें इसको अप्लाई करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, हमको अपने बालों को दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा सा सेक्शन लेके इसको अप्लाई करना है और सब एक साथ में नहीं लगाना है, क्योंकि पूरी तरह से एक साथ में अगर बालों को पकड़ के लगाएंगे तो अच्छे से ये लग नहीं पाता है बालों में, फिर अपना वर्क ये अच्छे से नहीं करेगा। तो पहले दो पार्ट में डिवाइड करके फिर थोड़ा-थोड़ा सा सेक्शन लेके इसको अच्छे से अपने बालों की जड़ों में, लेंथ में लगाना है। इसके बाद कम से कम आपको पाँच से सात मिनट तक इसको हल्के हाथों से मसाज करना है। मसाज करने से क्या होगा कि ये पूरी तरह से लग भी जाएगा पूरे हेयर्स में और जड़ों में, और थोड़ा सा हमें रिलैक्स भी फील होगा। और मसाज करने के बाद बालों को बांध लेना है और अगर आप चाहें तो इस पे शावर कैप भी लगा सकते हैं। और इसके बाद इसे आपको पंद्रह से बीस मिनट तक इस ऐसे ही रखना है। और इसके बाद आपको अपने बालों को पानी से धो लेना है। उसके बाद आप शैम्पू या कंडीशनर यूज कर सकते हैं फ्रेंड। ऐसा नहीं है कि आपने हेयर पैक लगाया है तो आप शैम्पू नहीं कर सकते हैं।
आप शैम्पू कर सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और हाँ, शैम्पू करते समय आपको ध्यान देना है कि जब भी आप शैम्पू कर रहे हैं तो शैम्पू को डायरेक्ट अपने बालों पे अप्लाई मत कीजिए। पहले शैम्पू को थोड़ा सा पानी में लेके घोल लिया करें, इसके बाद बालों में अप्लाई करें, क्योंकि डायरेक्ट अगर आप यूज करते हैं तो बहुत हार्मफुल होता है हमारे हेयर के लिए। तो कभी भी अगर आप शैम्पू करने जाए तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखें।
तो फ्रेंड्स, अगर आप हेयर पैक लगाने के बाद में शैम्पू नहीं करना चाहते हैं तो नेक्स्ट डे भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो हेयर पैक में हमने ऑयल डाला था वो ऑयल भी हमारा निकल जाएगा। बस इसके लिए क्या करना है, हमको थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना है। गुनगुने पानी से हेयर को वॉश करना है, तो उससे हमारे हेयर में जो भी ऑयल है पूरी तरह से निकल जाएगा। तो मैंने हेयर वॉश कर लिया है फ्रेंड। तो देखिए कितनी अच्छी शाइनिंग आई है बालों में। और अभी मैंने शैम्पू भी नहीं किया है और पूरी तरह से बाल सूखे भी नहीं है। अगर पूरी तरह से सूख जाएंगे तो और अच्छी शाइनिंग दिखेगी आप लोगों को। तो रिजल्ट आपके सामने है फ्रेंड्स। आप इस पैक को यूज कर सकते हैं। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप हफ्ते में दो बार यूज कीजिए, और अगर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो आप एक बार यूज करेंगे हफ्ते में तो भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। तो अभी मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ हेयर सीरम। आप जो भी यूज करते हैं यूज कर सकते हैं अपने बालों के लिए, जो भी प्रोडक्ट आपको सूट करता हो। और यहाँ पे हेयर सीरम मैंने बहुत ज़्यादा नहीं, बस पाँच से छः बूंद लिया है। देखिए इस तरह से की हूँ मैंने, हैंड को गिर भी नहीं रहा है, बस थोड़ा सा लिया है मैंने। और बाल गीले ही हैं, पूरी तरह से सूखे नहीं हैं। मैं कभी भी इस तरह से अगर कोई सीरम या कोई ऑयल यूज करती हूँ तो थोड़े से बाल मेरे गीले रहते हैं तभी यूज करती हूँ, पूरी तरह से सूखने नहीं देती हूँ। तो देख सकते हैं आप फ्रेंड कितनी अच्छी शाइनिंग आई है बालों में। तो I hope friend ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप चैनल पे न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ में। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट रेमेडी के साथ, तब तक के लिए।